વિધાનસભાની ચૂંટણીને લઈ કોંગ્રેસ દ્વારા તૈયારીઓ શરૂ કરી દેવામાં આવી છે. કોંગ્રેસના વરિષ્ઠ નેતા ભરતસિંહ સોલંકી, કાર્યકારી પ્રમુખ ઇન્દ્ર વિજયસિંહ ગોહિલ અને દક્ષિણ ગુજરાતના પ્રભારી બી એમ સંદીપ આ તમામ દાવેદારો સાંભળશે. નિરીક્ષકો સામે બાર બેઠક માટે અંદાજે બસો પચાસ જેટલા કોંગ્રેસના કાર્યકર્તાઓ ટિકિટ માંગશે. કોંગ્રેસના નેતાઓ આજે ઉમેદવારોની રજૂઆત સાંભળશે. સુરતની અલગ અલગ બેઠકો માટે થોડા દિવસો અગાઉ પોતાના સમર્થકો સાથે આવીને જે તે વિધાનસભાના નિયુક્ત કરેલા પ્રભારી સમક્ષ રજૂઆત કરી ચૂક્યા છે. પોતાની દાવેદારી મજબૂત કરવા માટે પોતાના સમર્થકો સાથે પ્રભારીને આગળ રજૂઆત કરીને ટિકિટની માંગણી કરી છે. આજે પોતાના સમર્થકો સાથે નહીં, પરંતુ વ્યક્તિગત રીતે સાંભળવાનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે. સવારે દસ વાગ્યાથી આજે સુધી કોંગ્રેસ કાર્યાલય ઉપર ધમધમાટ જોવા મળશે.
पूरा प्रदेश में डिस्ट्रिक्ट लेवल में एआईसीसी सेक्रेटरीज और प्रदेश का सीनियर पदाधिकारी मिलकर हम सारी उम्मीदवार कौन कौन चुनाव लड़ने के लिए इच्छा व्यक्त किया है, वो लोगों को बुलाकर बात कर रहा है। और सूरत में 12 असेंबली में 136 उम्मीदवार चुनाव लड़ने के लिए इच्छा व्यक्त किया है। वो लोगों को वन टू वन बात कर रहे हैं। वो लोगों को ग्रास रूट लेवल का तैयारी क्या है, बूथ लेवल का काम क्या है और कोविड में लोगों के लिए क्या काम किया था, फ्लड में लोगों के लिए क्या काम क्या काम किया है, ये सब और सोशल इंजीनियरिंग का तरफ से हम लोग एक एक उम्मीदवार को बुलाकर बात कर रहे हैं। उम्मीदवार भी वो सोशल इंजीनियरिंग कैसा चुनाव लड़ सकते हैं, bjp का खिलाफ लोग कैसा परेशान में है, एंटी इनकम्बेंसी कैसा है, वो सब इधर हम लोग देखना पड़ रहा है। आपको gujarat का लोग सत्य अहिंसा सत्याग्रह का मार्ग में चलने वाले लोग थे, वो लोग रोज़गार पूछ रहा था। gujarat का लोग गरीब लोग केरोसिन पूछ रहा है, gujarat में लोग गवर्नमेंट एजुकेशन पूछ रहा था, gujarat का लोग अच्छा हॉस्पिटल पूछ रहे थे, मगर ये कुछ नहीं हो रहा है। वो लोगों को इधर ड्रग्स देने का काम gujarat से पूरा देश के लिए ड्रग्स सप्लाई होने का काम कर रहा है। वो सिर्फ मुंद्रा पोर्ट से ड्रग्स सप्लाई हो रहा है, उधर हज़ारों हज़ारों करोड़ का ड्रग्स पकड़ रहे हैं, मगर ईडी भी नहीं आ रहा है, आईटी भी नहीं आ रहा है। आप महिला को जाकर पूछिए, महिला परेशान है, महिला डर कर जी रहा है। आप आम आदमी को पूछिए, वो डर कर जी रहा है। गरीब को पूछिए, वो डर कर जी रहा है। आदिवासी पूछिए, वो डर कर जी रहा है। युवक को पूछिए, वो लोग बेरोजगार नहीं है बोल रहे हैं। बेरोजगार युवक को ड्रग्स देने का काम gujarat से शुरू हो रहा है। इसलिए इसका खिलाफ, बेरोजगारी का खिलाफ, महंगाई का खिलाफ और gujarat का पूरा डेवलपमेंट कुछ नहीं है। एक ही बारिश में gujarat मॉडल बारिश में डूब गया है, उसका खिलाफ और एडमिनिस्ट्रेशन पूरा कोलैप्स हुआ है। होम मिनिस्टर सूरत से आता है, मगर एडमिनिस्ट्रेशन कोलैप्स हुआ है। कुछ दिन पहले इधर क्या हुआ आप लोगों को पता है, सत्तर लोग इधर लताकांड में मर गया, उसका बारे में होम मिनिस्टर बयान नहीं दिया, मुख्यमंत्री बयान नहीं दिया है। मगर पूरा gujarat में, gujarat में कोई छोटा दुकान में आप जाकर देखिए, आपको पान जैसा इधर ड्रग्स मिलने मिल रहा है, उसका खिलाफ भी होम मिनिस्टर बात नहीं कर रहे। वो बोल रहे हैं इधर कुछ ड्रग्स ही नहीं आ रहा है। मगर कैसा पकड़ गया इक्कीस हज़ार करोड़ का ड्रग्स मुंद्रा पोर्ट में, कैसा पकड़ गया एक बार तीस तीन सौ तीन सौ करोड़ का ड्रग्स मुंद्रा पोर्ट में, कैसा पकड़ गया तीन हज़ार करोड़ मुंद्रा पोर्ट में। अभी तक वो लोग कितना इंटरनेशनल एजेंसी को फिक्स किया है, उसका बारे में चर्चा ही नहीं कर, कर रहे हैं। इसलिए gujarat का हर आदमी ये 27 साल का ये वनवास से बाहर आने के लिए कांग्रेस का तरफ दे, देख रहा है। इसलिए 2022 कांग्रेस लाविस, इस नारे से हम लोग ये चुनाव आक्रमणकारी से अच्छा तरीके से लड़ रहा है। इस बार कांग्रेस पार्टी का सत्ता 100% gujarat में आ रहा है।